Hello students, welcome to Abhipedia powered by Abhimanyu IAS. My name is Rohit Midda. Students, आज की क्लास में हम डिस्कस करेंगे the current affairs of second week of January 2021। 10 जनवरी 2021 से लेके 16 जनवरी 2021 तक के मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs को, most important current GK news को आज की क्लास के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं। Current Affairs को बेसिकली हम तीन पार्ट्स में डिस्कस करते हैं, ठीक है। The first one is current GK, the second one is economic GK and the third one is miscellaneous GK. तो हमने तीन पार्ट में हम इसको डिस्कस करते हैं। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है current GK. Basically current GK की न्यूज़ को आज की क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं। चलिए बढ़ते हैं क्लास की तरफ, क्लास को स्टार्ट करते हैं। टेंथ ऑफ जनवरी 2021 से लेके सिक्सटीन्थ ऑफ जनवरी 2021। तो सबसे पहले बात कर रहे हैं हम आर्ट एंड कल्चर की। तो यहाँ पे बात हो रही है international film festival of India की, international film festival of India. अब मैं अगर बात करूं international film festival of India की, तो international film festival of India हर साल ऑर्गेनाइज किया जाता है फ्रॉम the 1952। 1952 से ये स्टार्ट हुआ था और हर साल इसको ऑर्गेनाइज किया जाता है, हर साल इसको ऑर्गेनाइज किया जाता है एनुअली। इनिशियली गोवा में होता था, उसके बाद कुछ और वेन्यू भी थे, बट एट लास्ट 2003 के बाद, 2003 के बाद इसका एक फिक्स वेन्यू कर दिया गया गोवा। तो हमेशा ये अब गोवा में ही ऑर्गेनाइज किया जाता है हर साल, हर साल ये गोवा में ही ऑर्गेनाइज किया जाता है। बट जनरली ये गोवा के अंदर ऑर्गेनाइज तो होता है, बट कब ऑर्गेनाइज होता है? नवंबर महीने में। हर साल इसको नवंबर के महीने में ऑर्गेनाइज किया जाता है। बट अभी कोविड नाइनटीन की सिचुएशन के चलते हुए, ठीक है, कोविड नाइनटीन की सिचुएशन के चलते हुए नवंबर 2020 में इसको ऑर्गेनाइज नहीं किया गया। तो अब इसको ऑर्गेनाइज किया जा रहा है जनवरी 2021 में, that is sixteen of January से लेके जनवरी ट्वेंटी फोर्थ 2021 तक इसको ऑर्गेनाइज किया जा रहा है, international film festival of India. अब क्या होता है बेसिकली इस international film festival of India के अंदर, दुनिया जहान के, ठीक है, the global, तो दुनिया जहान के जो बेटर पिक्चर्स हैं, जो अच्छे अच्छे फिल्म, फिल्म डायरेक्टर हैं, प्रोड्यूसर्स हैं, वो अपनी पिक्चर्स को यहाँ पे प्रोड्यूस करते हैं, शोकास्ट करते हैं, ठीक है। और यहाँ पे उनका कल्चर, किस तरह सी मूवीज़ वो बनाते हैं, ठीक है, रिप्रेजेंट किया जाता है। और भारत की भी बहुत सारी मूवीज़ यहाँ पे दिखाई जाती हैं इस international film festival of India के अंदर। तो ये गोवा के अंदर ऑर्गेनाइज किया जाता है और इस बार ये हो रहा है 16 जनवरी से लेके 24 जनवरी तक। और ये fifty first international film festival of India, fifty first number पता होना बहुत ज़रूरी है, fifty first international film festival of India है ये।
अब बेसिकली बात आती है यहाँ पे जब भी ये फेस्टिवल ऑर्गेनाइज किया जाता है हर साल, तो एक फोकस कंट्री यहाँ पे रहती है। तो इस साल फोकस कंट्री किस कंट्री को चूज किया गया? तो इस साल हमारा जो फोकस कंट्री है वो है बांग्लादेश, वो है Bangladesh, that is focus country या फिर country in focus, country in focus या फिर फोकस कंट्री। तो कौन सा देश है? ये देश है बांग्लादेश। इसको लेके पेपर में क्वेश्चन आ जाता है, which country has been selected as the focus country, which country was the focus country in the fifty first international film festival of India. ऐसा क्वेश्चन पेपर में पूछा जा सकता है। और बांग्लादेश की यहाँ पे चार मूवीज को शोकास्ट किया जाएगा, चार मूवीज यहाँ पे दिखाई जाएंगी बांग्ला, बांग्लादेश की, बांग्लादेश की। तो यह है international film festival of India. इसकी कुछ और बात करते हैं थोड़ी सी। अब जैसे कि बताया गया कि जो कंट्री इन फोकस है वो क्या है? बांग्लादेश, बांग्लादेश। अब इस international film festival of India 2021 में जो ऑर्गेनाइज किया जा रहा है फिफ्टी फर्स्ट, इसमें एक Oscar winning cinematographer, that is Italian person है ये, इनका नाम है विटोरियो स्टोरेरो। इनको यहाँ पर लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा। इनको यहाँ पे लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा। इनका नाम है मिस्टर विटोरियो स्टोरेरो। तो ये एक इटालियन फिल्म पर्सन है, सिनेमेटोग्राफर है, इनको यहाँ पे दिया जाएगा क्या? लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड। और भी अवार्ड दिए जाएंगे जिनको हम बेसिकली इस फेस्टिवल के कंडक्ट होने के बाद डिस्कस करेंगे। किस फिल्म, आ, किस पिक्चर को यहाँ पे बेस्ट पिक्चर का अवार्ड मिला, किस और, आ, किस एक्टर को यहाँ पे बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला, ये सारी बातें हम बाद में करेंगे जब ये फेस्टिवल खत्म हो जाएगा। And that will we will discuss in the miscellaneous GK part. उसको हम Miscallaneous gk में डिस्कस करेंगे क्योंकि पर्सन एंड अवार्ड्स की बात हो जाती है। तो ये कल्चर की बात थी और एक इंटरनेशनल बात भी थी कि फोकस कंट्री। तो फोकस कंट्री यहाँ पे हमारा क्या है? बांग्लादेश, बांग्लादेश जो कि हमारा पड़ोसी राज्य है, जिसकी प्रधानमंत्री हैं शेख हसीना जी। और यहाँ पे जो करेंसी है वो है टका, और जो कैपिटल है बांग्लादेश की वो है ढाका, वो है ढाका। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखते हैं। तो नेक्स्ट हमारे पास है heritage conservation committee, heritage conservation committee. अब हम हेरिटेज कंजर्वेशन कमेटी की बात क्यों कर रहे हैं? तो देखिए लास्ट वीक हमने डिस्कस किया था कि सुप्रीम कोर्ट ने सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट को अप्रूवल दे दिया है। Central Vista project that including the new parliament building, Rashtrapati Bhavan etcetera, that will use the 86 acre lands of Lutyens Gardens, New Delhi. तो ये बात हमने करी थी कि सुप्रीम कोर्ट ने सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट को अप्रूवल दे दिया है, बट सुप्रीम कोर्ट ने सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट को अप्रूवल देते हुए ये बोला था कि जिस फर्दर कमेटी से, जिस फर्दर डिपार्टमेंट से किसी बिल्डिंग को बनाने से पहले, ठीक है, अप्रूवल की ज़रूरत पड़ेगी तो आपको उन डिपार्टमेंट से अप्रूवल लेना पड़ेगा, चाहे वो एनवायरनमेंट डिपार्टमेंट हो, चाहे वो हेरिटेज कंजर्वेशन डिपार्टमेंट हो। तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने हेरिटेज कंजर्वेशन कमेटी से अप्रूवल मांगा था, तो हेरिटेज कंजर्वेशन कमेटी ने अप्रूवल दे दिया है इस न्यू पार्लियामेंट बिल्डिंग को। यह है न्यू पार्लियामेंट बिल्डिंग का मॉडल, ये नई पार्लियामेंट बिल्डिंग का मॉडल है जिसको अब अप्रूवल मिल गया है हेरिटेज कंजर्वेशन कमेटी के द्वारा। हेरिटेज कंजर्वेशन कमेटी के द्वारा इसको अप्रूवल मिल गया है। तो देखिए ये हेरिटेज कंजर्वेशन कमेटी ये 1983 में 1983 में दिल्ली डेवलपमेंट एक्ट के तहत इसको बनाया गया था। क्योंकि हम दिल्ली में बेसिकली इस बिल्डिंग को बनाने की बात कर रहे हैं तो दिल्ली की बात ही हम कर रहे हैं। तो हेरिटेज कंजर्वेशन कमेटी यहाँ पे दिल्ली में 1983 में न्यू दिल्ली के अंदर under the Delhi development act इसको बनाया गया था। And that is the under the section 23 of Delhi building by laws 1983 कि बेसिकली जो भी हेरिटेज बिल्डिंग्स है, ठीक है, जो भी हेरिटेज बिल्डिंग्स है इनको प्रोटेक्ट करने के लिए इसको बनाया गया था। एंड इस हेरिटेज कमेटी कंजर्वेशन कमेटी ये वर्क करती है under the ministry of urban affairs, ये काम करती है। इसके अंदर बेसिकली एक चेयरपर्सन होता है और कुछ अदर मेंबर्स भी होते हैं, ठीक है। तो बट ये जो कमेटी है ये दिल्ली बिल्डिंग बायलॉज 1983 या फिर मैं कह सकता हूँ दिल्ली डेवलपमेंट एक्ट के तहत बात कर रहे हैं, तो ये सिर्फ दिल्ली या दिल्ली के आसपास के जो एरिया हैं उन्हीं के अंदर जो हेरिटेज साइट्स हैं, हेरिटेज प्लेसेस हैं, उनको कंजर्व करने का काम करती है। बाकी हर स्टेट के लिए डिफरेंट कमेटीज, हेरिटेज कमेटीज बनाई गई हैं, हर स्टेट के लिए डिफरेंट है। ये जो बेसिकली हेरिटेज कंजर्वेशन कमेटी है इसके जो हेड हैं वो है कमरान रिजवी। इसके जो चेयरपर्सन है, प्रेजेंट चेयरपर्सन, उनका नाम है कमरान रिजवी। तो एक मिसलेनियस का क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है एग्जाम के अंदर, because heritage conservation committee news में है और करंट के क्वेश्चन ऐसे ही निकल के आते हैं, ठीक है। और इस हेरिटेज कंजर्वेशन कमेटी का जो टेन्योर होता है वो होता है तीन साल, वो है तीन साल, थ्री इयर्स। तीन साल के बाद यहाँ पे नई कमेटी दोबारा से नियुक्त कर दी जाती है, तीन साल बाद दोबारा से रीअपॉइंट की जाती है। तो तीन साल इसका टेन्योर है। ये heritage conservation committee, heritage conservation committee तो दिल्ली या दिल्ली के आसपास के जो हेरिटेज प्लेसेस है उनको कंजर्व करने के लिए इसको बनाया गया, इसको बनाया गया। अब बेसिकली ये जो हेरिटेज कंजर्वेशन कमेटी है इसने जो भी बेसिकली हेरिटेज साइट्स है, हेरिटेज बिल्डिंग्स है, उनको ग्रेड वाइज मैनर में रखा हुआ है, उनको ग्रेड सीक्वेंस में रखा हुआ है। तो बेसिकली तीन तरह की ग्रेड ये देती है, तीन तरह की ग्रेडिंग सिस्टम है इसके अंदर, grade one, grade two, grade three, grade one, grade two, grade three. तो ग्रेड वन में वो बिल्डिंग्स रखी जाती हैं जो बहुत ही हिस्टोरिकल इंपॉर्टेंस की होती है, जिनमें किसी भी तरह का छेड़छाड़ नहीं किया जा सकता, चाहे इंटरनल है चाहे आउटर से है, उन बिल्डिंग्स को बिल्कुल भी छेड़ा नहीं जा सकता। तो तीन तरह का ग्रेड सिस्टम है, ठीक है। ग्रेड वन में हिस्टोरिकल बिल्डिंग्स आती हैं जिनको बिल्कुल भी छेड़ा नहीं जा सकता, चाहे अंदर से, इंटीरियर से या एक्सटीरियर से, ठीक है।
किसी भी तरह से इनसे छेड़छाड़ नहीं की जा सकती, एक्सेप्ट द कि वो बिल्डिंग टूट रही है उसकी मरम्मत करने के अलावा उसकी मरम्मत की जा सकती है अगर वो टूट रही है तो किसी तरह से, ठीक है, उसको strengthening strength strengthening power provide की जा सकती है, मजबूत किया जा सकता है, इसके अलावा कुछ नहीं। ये नहीं कि उसको तोड़ के उसकी जगह से कुछ और बना दिया जाए अंदर या बाहर से। उसके बाद ग्रेड टू आता है। ग्रेड टू में बेसिकली रीजनल और लोकल इंपॉर्टेंस की बिल्डिंग आती है। इनमें बेसिकली इंटरनल चेंजेस अलाउड होते हैं, सिर्फ इंटरनल चेंजेस ही इसमें अलाउड होते हैं। उसके बाद आता है ग्रेड थ्री। ग्रेड थ्री में इंटरनल या आउटर या एक्सटर्नल I can say, ये दोनों ही तरह के जो चेंजेस हैं वो अलाउड होते हैं, ठीक है। ग्रेड थ्री में इंटरनल या एक्सटर्नल एक्सटर्नल दोनों ही तरह के जो चेंजेस हैं वो अलाउड होते हैं ग्रेड थ्री की बिल्डिंग्स में। बट ग्रेड वन की बिल्डिंग्स में किसी भी तरह का कोई भी चेंज अलाउड नहीं होता, इस बात का आपको ध्यान रख लेना है। तो हेरिटेज कंजर्वेशन कमेटी, इसके चेयरपर्सन कौन है? कमरान रिजवी। इसका टेन्योर है तीन साल और इसने सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट को अप्रूवल दे दिया है। तीन तरह में, तीन कैटेगरी में ये बिल्डिंग्स को, जो हेरिटेज बिल्डिंग्स है उनको कैटेगराइज करती है, ग्रेडिंग सिस्टम में रखती है। तीन ग्रेड्स है हमारे पास, grade one, grade two, grade three, grade one, grade two, grade three. And ये जो बेसिकली हेरिटेज कंजर्वेशन कमेटी है दैट इज इन दिल्ली, इसका एस्टेब्लिशमेंट कब हुआ था, कब ये सेटअप की गई थी? 1983 में, 1983 के अंदर। चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट हमारे पास है सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक कमेटी बनाई, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक कमेटी बनाई, कोविड 19 वैक्सीन एम्पावर्ड पैनल, ठीक है, कोविड 19 वैक्सीन के एडमिनिस्ट्रेशन को रिव्यू करने के लिए। अब देखिए 16 जनवरी 2021 यानी कि आज का दिन, तो सिक्सटीन्थ ऑफ जनवरी 2021 से वैक्सीन जो था, वैक्सीन का जो डिलीवरी था वो स्टार्ट हो गया है, ठीक है। एम्स दिल्ली के एक पर्सन मनीष कुमार जी को, ठीक है, कर्मचारी मनीष कुमार जी को यहाँ पे पहला वैक्सीन डोज दिया गया। एंड वैक्सीन का जो सप्लाई है वो स्टार्ट हो चुका है भारत के अंदर, वैक्सीन को पर्सन्स के ऊपर इंजेक्ट किया जा रहा है, वैक्सीन का काम स्टार्ट हो चुका है। अब अब इस वैक्सीन के वर्किंग को देखने के लिए बेसिकली प्रॉपर वे में सबको पहुँच सके, सारी की सारी एडमिनिस्ट्रेशन देखने के लिए भारत सरकार ने कमेटी बनाई, दस मेंबर की एक कमेटी। इस दस मेंबर की कमेटी के हेड हैं R S Sharma, R S Sharma, Ram Sevak Sharma, R S Sharma इस कमेटी के हेड है, जो कि ट्राई के that is telecom regulatory authority of India के फॉर्मर चेयरमैन रह चुके हैं, ठीक है। इसके अंदर इसके अलावा हेल्थ मिनिस्ट्री के कुछ मेंबर्स हैं और इसके अलावा U I D A I that is unique identification authority of India के कुछ मेंबर्स हैं। एंड कुछ बेसिकली ये जो टेन मेंबर की कमेटी है, ये चाहे तो किसी भी तरह के कुछ फेमस पर्सनालिटी को अपने लेवल पे भी इस कमेटी के अंदर इंक्लूड कर सकती है अगर इसको रिक्वायरमेंट है। और बेसिकली ये जो वैक्सीन है इसका डेटा ठीक है, कौन सा टेक्नोलॉजी प्लेटफॉर्म यहाँ पे इसके साथ काम करेगा, वो तो है कोविन ऐप। कोविन ऐप भारत सरकार ने लॉन्च करी थी बेसिकली जिन लोगों को कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन की रिक्वायरमेंट है, ठीक है, जिनको दी जा चुकी है, उन सब का डेटा बेसिकली यहाँ पे डेटाबेस बनाने के लिए इस ऐप को लॉन्च किया गया था। अब सरकार की अगर मैं बात करूँ तो अगस्त 2020 में भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने कमेटी बनाई थी कि कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन को देखने के लिए कि किस तरह से वैक्सीन बनाने का काम भारतवर्ष के अंदर चल रहा है। एक एक्सपर्ट कमेटी बनाई थी, एक एक्सपर्ट ग्रुप बनाया गया था वैक्सीन एडमिनिस्ट्रेशन को लेके। उस कमेटी के हेड थे वीके पॉल, नीति आयोग के फुल टाइम मेंबर है Vinod Kumar Paul ji, VK Paul, Vinod Kumar Paul, doctor Vinod Kumar Paul I can say, क्योंकि ये एम्स के फॉर्मर चेयरमैन रह चुके हैं। तो डॉक्टर वी के पॉल की अध्यक्षता में एक कमेटी बनाई गई थी, एक एक्सपर्ट ग्रुप बनाया गया था वैक्सीन एडमिनिस्ट्रेशन को लेके। आर एस शर्मा जी उस एम, उस एक्सपर्ट ग्रुप के भी मेंबर है, ठीक है, एक्सपर्ट उस एक्सपर्ट ग्रुप के भी मेंबर है आर एस शर्मा जी, क्योंकि अभी दो वैक्सीन भारत के अंदर आई हैं, एक है कोविशील्ड, एक है कोविशील्ड जिसको Serum Institute of India Pune ने लॉन्च किया है along with the Oxford University and a pharmaceutical company AstraZeneca. And एक वैक्सीन है कोवैक्सीन जिसको भारत बायोटेक ने बनाया है, जिसको भारत बायोटेक ने बनाया है, जो कि एक इंडियन कंपनी है। तो दो वैक्सीन अभी तक चल रही है एंड कुछ वैक्सीन अभी अंडर ट्रायल है, तो उसके लिए भी काम चल रहा है, और जो वैक्सीन आ चुकी हैं उसकी एडमिनिस्ट्रेशन के लिए, उसके डिलीवरी के लिए भी काम चल रहा है। तो दो कमेटी आपको यहाँ पे देखने को मिल रही है, दो कमेटी आपको ध्यान में रखनी है। एक empowered panel that is for the COVID nineteen vaccine कि लोगों तक पहुँचे सब, उस सबको देखने के लिए, तो उसके चेयरपर्सन है आर एस शर्मा जी। एंड एक कमेटी, एक एक्सपर्ट ग्रुप जो कोविड नाइन्टीन वैक्सीन अभी बेसिकली ट्रायल में चल रही है, जिनको और बनाया जा रहा है, उसके एडमिनिस्ट्रेशन को देखने के लिए, that is under the V K Paul, that is under the V K Paul, Vinod Kumar Paul. तो बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट है हमारे पास सुप्रीम कोर्ट। अब सुप्रीम कोर्ट ने तीनों फार्म्स लॉज को सस्पेंड कर दिया। देखिए, तीन एग्रीकल्चर बिल भारत सरकार ने पास किए थे, पहले सरकार ने ऑर्डिनेंस पास किया और जब पार्लियामेंट का सेशन आया तो उसको बिल पार्लियामेंट के अंदर प्रेजेंट करके उन ऑर्डिनेंस को बिल में कन्वर्ट करके राष्ट्रपति का अप्रूवल ले लिया गया। तो तीन बिल्स यहाँ पे पास कर दिए गए। अब इन बिल्स को लेके पिछले दो ढाई महीने से देश भर में, ठीक है, भारत के बहुत सारे राज्यों में, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, यूपी और भारत के अन्य राज्यों में भी प्रोटेस्ट चल रहा है कि ये जो बिल हैं ये किसान विरोधी हैं, ये काले कानून हैं, इनको रद्द किया जाए।
तो इनके अगेंस्ट बहुत सारे क्राइसिस चल रहे थे और पंजाब के जो किसान हैं ये पिछले एक डेढ़ महीने से दिल्ली दिल्ली के बॉर्डर पे जाके, दिल्ली में जो सिंघू बॉर्डर है या टिकरी बॉर्डर है वहाँ पे जाके बैठे हुए हैं, ठीक है, ऑन स्ट्राइक बैठे हुए हैं या पीसफुल प्रोटेस्ट है, पीसफुल प्रोटेस्ट पे बैठे हुए हैं। अब सरकार के बीच और इन किसानों के बीच बहुत सारी बातचीत हो चुकी है इन फार्म्स को इन फार्म बिल्स को लेके। किसान सीधा कहते हैं कि उन्हें फार्म बिल्स में कोई अमेंडमेंट नहीं चाहिए, उन्हें फार्म बिल्स रद्द करवाने हैं, रद्द, इनको खारिज किया जाए। और सरकार के बीच में और किसानों के बीच में बातचीत चलती रह रही है, बट किसान पीसफुल प्रोटेस्ट कर रहे हैं जो कि हमारा राइट है, डेमोक्रेटिक कंट्री है तो हमारा राइट है पीसफुल प्रोटेस्ट प्रोटेस्ट करना, कोई हमें रोक नहीं सकता अगर हम शांति से प्रोटेस्ट कर रहे हैं तो। तो इसी के चलते हुए अब सुप्रीम कोर्ट बीच में आया। सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि ये जो बिल है, ये जो बिल है अभी तक सरकार और आपके बीच में इस, इस सुप्रीम कोर्ट ने सरकार को बोला कि आपके और किसानों के बीच में बात हो चुकी है, बट इस बिल इन बातचीत से कुछ भी सॉल्यूशन अभी तक नहीं मिला है। तो ये जो बिल्स आपने बनाए हैं ये विदाउट एनी एक्सपर्ट एडवाइस, ठीक है, या विदाउट कुछ सोचे समझे आपने इम्प्लीमेंटेशन में ला दिए हैं, तो इसको अभी तक हम स्टॉप कर रहे हैं, ठीक है। इसकी जो भी इम्प्लीमेंटेशन है उसको हम सस्पेंड कर रहे हैं, इसको रोक लगाई जाती है एक बार इसके ऊपर टेम्परेरी। हम इसके ऊपर एक कमेटी बनाएंगे, वो कमेटी रिव्यू करेगी कि क्या बिल लागू होने चाहिए या नहीं होने चाहिए। तब तक इन बिल्स के ऊपर पूरी तरह से प्रतिबंध लगाया जाता है। अब इन बिल्स के बारे में वैसे तो मैं अपनी प्रीवियस क्लासेस में पढ़ा चुका हूँ, बट थोड़ी सी जानकारी मैं आपको और दे देता हूँ, एक बार ऊपर ऊपर से जान लेते हैं क्योंकि बिल बहुत टाइम ले लेंगे। सबसे पहले हमारे पास बिल आता है farmers empowerment and protection agreement on price assurance and farm service act 2020। Basically ये बिल क्या कहता है, ये एग्रीकल्चर बिल क्या कहता है, ये बिल बेसिकली बात करता है कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग की, कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग की, ठीक है, कि एक जो बड़ी बड़ी कंपनीज होती हैं, जैसे बिस्किट बनाने वाली कंपनी है पार्ले या ब्रिटानिया, और बिस्किट बनाने के लिए उसको वीट चाहिए, या फिर चिप्स बनाने वाली कंपनी है लेज़, अब लेज़ वाले को क्या चाहिए चिप्स बनाने के लिए, आलू चाहिए, पोटैटो। अब बेसिकली वो पोटैटो खरीदने के लिए या फिर वो <clears throat> वीट खरीदने के लिए कहीं मंडियों में जाके तो लाइन में नहीं लगेगा, तो वो क्या करें, वो सीधा किसान के पास आए, किसान से कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग करें, किसान से कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग करे कि ये किसान को बोलेंगे कि इतनी इतनी जगह पे आपके पास इतनी इतनी जगह पे इतने इतने आपको हमारे लिए सिर्फ आलू उगाना है, आपको हमारे लिए सिर्फ वीट उगा वीट उगानी है, और बेसिकली ये क्वालिटी होनी चाहिए और इतना प्राइस हम आपको देंगे। प्राइस पहले डिसाइड हो जाएगा, क्वालिटी पहले डिसाइड हो जाएगी, अब बाद में प्राइस चाहे कम हो चाहे ज़्यादा हो वो बाद के मैटर्स हैं।
बट किसान और व्यापारी के बीच में पहले ही दाम फिक्स हो जाएगा, ठीक है, दैट इज़ कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग, कि पहले से ही किसान को एक कॉन्ट्रैक्ट मिल गया कि उसकी फसल पहले ही बिक गई, उसकी फसल पहले ही बिक गई। बट बहुत सारे क्राइसिस भी थे, जैसे पहले किसान को अगर कोई दिक्कत आती थी तो किसान कोर्ट चला जाता था, सिविल कोर्ट चला जाता था। अब बिल में से सिविल कोर्ट वाला ऑप्शन हटा दिया गया है कि अगर कोई दिक्कत आती है किसान को तो किसान डीसी के पास जा सकता है, एसडीएम के पास जा सकता है, ठीक है। ये कमेटी बना देंगे जो रिव्यू करेगी। ब्यूरोक्रेट्स, तो ब्यूरोक्रेसी ला दी गई है जुडिशरी को हटा के, तो ये भी एक दुविधा ही है क्योंकि कोर्ट तो फिर भी सुन लेता है, अब एसडीएम या डीसी किसान कहता है हमारी सुनेंगे या नहीं ये पता नहीं है। अब कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग में हो सकता है कि जो कॉन्ट्रैक्टर है, व्यापारी है, क्योंकि किसान को कहना है, किसानों का कहना है कि किसान तो पढ़ा लिखा नहीं है, अब व्यापारी जो है, जो बायर है, वो एग्रीमेंट्स में क्या लिख दे, हो सकता है बाद में फसल की क्वालिटी अच्छी ना होने के चलते हुए वो फसल के दाम ना दे, फसल के पैसे ना दे, या फिर आ, किसान की ज़मीन हड़प ले। ऐसे बहुत सारे लॉजिक या कॉन्सिक्वेंसेस सोचे जा रहे हैं यहाँ पे, ठीक है, जो कि बिल्स के चलते हुए ये एक सोचने वाले पॉइंट है कि हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता, ठीक है, मे बी ऐसा ना हो, ये पॉजिटिव पॉइंट्स भी हो सकते हैं कि नहीं होगा, ऐसा कुछ भी नहीं होगा, एक किसान की इनकम बढ़ेगी, किसान को पहले ही कॉन्ट्रैक्ट मिल गया, उसकी फसल पहले ही बिक गई, ये पॉजिटिव पॉइंट्स भी हो सकते हैं, ठीक है। तो कोई भी चीज़, कोई भी पहलू जब आता है, कोई भी चीज़ जब इंट्रोड्यूस होती है तो उसके नेगेटिव पॉजिटिव दोनों चीज़ें होती हैं, उसके मेरिट्स एंड डीमेरिट्स दोनों चीज़ें होती हैं। तो यहाँ पे डीमेरिट्स भी सोचे जा रहे हैं कि क्या क्या नुकसान इसके हो सकते हैं। तो किसानों को लगता है कि किसान पढ़ा लिखा नहीं है, उसकी ज़मीन हड़प ली जाएगी इन बड़ी बड़ी कंपनीज़ के द्वारा, बड़ी बड़ी कंपनीज़ के झांसे में आके किसान फंस जाएगा। तो ये farmers empowerment and protection agreement, तो ये बिल क्या कहता है, कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग, कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग। उसके बाद आता है essential commodities act, essential commodities amendment act 2020। देखिए 1947 में जब भारत आज़ाद हुआ तब क्या हुआ, भारतवर्ष में जो व्यापारी थे इन्होंने स्टोरेज करना शुरू कर दिया, जो एसेंशियल कमोडिटीज़ थी इनका स्टोरेज करना शुरू किया, जैसे तेल है, ठीक है, कुकिंग ऑयल है या अन्य थिंग्स, अन्य प्रोडक्ट्स हैं, इन, इनका स्टोरेज शुरू हो गया। अब मार्केट में डिमांड है बट ये सेव करके बैठे हैं, अब मार्केट में जब बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा तब ये निकाल के बेचेंगे अपनी मर्जी से अपने दाम पे, और ये बहुत पैसा कमा सकते हैं। क्यों? मार्केट में तो ज़रूरत है, मेरे पास चीज़ है, मैं किसी भी दाम में बेचूँ, बिकेगी मेरी। डिमांड एंड सप्लाई का एक सिंपल सा रोल है कि जब सप्लाई कम हो जाती है और डिमांड ज़्यादा होती है तो प्राइस बढ़ते हैं। ये एक डिमांड एंड सप्लाई का रूल है कि जब सप्लाई कम हो, डिमांड ज़्यादा हो तो प्राइस बढ़ते हैं। और तब 1955 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इंट्रोड्यूस किया था एसेंशियल कमोडिटीज़ एक्ट। इस एसेंशियल कमोडिटीज़ एक्ट में क्या डिक्लेयर किया गया था 1955 में कि जो एसेंशियल कमोडिटीज़ है इनको कोई भी बिजनेसमैन स्टोर नहीं कर सकता, ऐसा करना कानूनन अपराध होगा। तो अभी सरकार ने इस उसी एसेंशियल कमोडिटीज़ एक्ट को अमेंड कर दिया है और इसमें से कुछ प्रोडक्ट्स को, कुछ एसेंशियल कमोडिटीज़ को रिमूव कर दिया है कि जाओ आप इनका स्टोरेज कर सकते हो, आप इनका स्टोरेज कर सकते हो। सिर्फ दो ही सिचुएशन में आप इनका स्टोरेज नहीं कर सकते, वो है युद्ध और आपदा, अदरवाइज आप इसका स्टोरेज कर सकते हो। अब स्टोरेज करने के लिए भी एक पॉइंट ये आता है कि किसान के पास तो जगह नहीं होती स्टोरेज करने के लिए। बहुत सारे किसान तो ऐसे हैं जिनके पास रहने के लिए पक्का मकान भी नहीं होता, कच्चे घरों में रहते हैं, तो वो स्टोरेज कहाँ से करेगा, वो स्टोरेज कहाँ से करेगा जो छोटे किसान होते हैं, स्मॉल फार्मर्स, तो वो स्टोरेज कैसे कर सकते हैं? तो स्टोरेज करने के लिए तो स्टोरेज करने का बेनिफिट तो उसी को है जिसके पास लॉजिस्टिक वेयर हाउसेज हैं, ठीक है, तो वो तो बड़े बड़े व्यापारी हैं। तो किसान यहाँ पे इस मुद्दे को भी लेके बैठा हुआ है। और तीसरा जो बिल आता है हमारे पास वो आता है farmers produce trade and commerce promotion and facilitation act 2020। देखिए ये बिल कहता है ओपन मार्केट। अब अभी तक किसान अपनी फसल को कहाँ कहाँ पे बेच सकता है? तो अभी तक किसान अपनी फसल को बेच सकता है एक तो APMC, that is agriculture produce market committee, जिसको हम मंडियाँ बोलते हैं, ठीक है। एपीएमसी एक्ट के तहत मंडियों में किसान जाता है अपनी फसल को लेके, वहाँ पे होते हैं बेसिकली आड़तियाज, आड़तियाज फसल को बोली लगाते हैं, बोली लगा के फसल को खरीद लेते हैं, बीच में मंडी टैक्स होता है, आड़ती का कमीशन होता है, स्टेट का टैक्स होता है, ये सारी चीज़ें बीच में लगती हैं और किसान को उसका पैसा मिल जाता है। उसके बाद किसान के पास ऑप्शन एक होती है कि किसान अपनी मर्जी से कहीं भी बेच सकता है, ठेला लगा के या कैसे भी, ठीक है। और तीसरी ऑप्शन होती है MSP, that is minimum support price. Minimum support price जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा डिक्लेयर किया जाता है, इस पर सरकार खरीदती है। किसान अपनी फसल आ, सरकार पहले ही दाम बता देती है कि इतना दाम है, हम इतने दाम पे लेंगे अगर आप हमें बेचना चाहते हो तो। तो किसान देखता है अपना बेनिफिट कि कहाँ से उसको ज़्यादा प्राइस मिल रहा है, तो एमएसपी पे किसान बेच सकता है, एमएसपी पे एफसीआई खरीदता है, फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया यानी कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया खरीदती है, ठीक है। अब सरकार ने क्या बोला कि जो अब किसान को हम ओपन मार्केट दे रहे हैं कि किसान मंडियों के बाहर भी अपनी फसल को बेच सकता है, मंडियों से बाहर भी अपनी फसल को जाके बेचे, ठीक है, जिसके चलते हुए उसको मार्केट फीस पे नहीं करनी पड़ेगी, मंडियों में जो उसको चार्जेस लगते हैं मंडी चार्जेस नहीं पे करने पड़ेंगे, ठीक है। ऑनलाइन ट्रेडिंग करेगा, ऑनलाइन अपनी फसल को बेच सकता है, ठीक है, अपने दाम पे बेच सकता है, भारतवर्ष में कहीं भी बेच सकता है, इंट्रा स्टेट या इंटर स्टेट यानी कि राज्य के अंदर या राज्य के बाहर भी कहीं भी बेच सकता है। तो इन सब चीज़ों के लिए किसानों के लिए सरकार ये बिल लेके आई है, farmers produce trade and commerce act 2020। तो सरकार का कहना है कोई भी व्यक्ति जिसके पास पैन कार्ड है वो फसल को खरीद सकता है। और हर बिल में ही कोर्ट वाला ऑप्शन रिमूव कर दिया गया कि अब किसान सिविल कोर्ट नहीं जा सकता किसी भी प्रॉब्लम को लेके। किसान जाएगा तो क्या किसके पास, एसडीएम या डीसी के पास जाएगा अपनी समस्या को लेके, ठीक है। जो भी व्यापारी है उसके बीच में समस्या आती है, इनको लेके वो जाएगा एसडीएम या डीसी के पास। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ इन बिल्स की, तो ये जो बिल आता है ट्रेड एंड कॉमर्स वाला, इसमें किसानों का कहना है कि एपीएमसीज जो है वो किसान के लिए नेसेसरी हैं, ठीक है। सरकार एपीएमसीज को ख़त्म कर देगी, सरकार एमएसपी को ख़त्म कर देगी ओपन मार्केट देकर, ये किसानों को लगता है, ठीक है। हालांकि सरकार ने आश्वासन भी दिया है कि हम एमएसपी को ख़त्म नहीं करेंगे, ठीक है, बट अभी तक रिटर्न में सरकार कह रही है हम दे देंगे, बट अभी तक रिटर्न में नहीं दिया गया एमएसपी।
और ए पी एम सीज किसानों के लिए बेसिकली आढ़तियास जो होते हैं वो किसानों की एक ज़रूरत होते हैं। ये किसानों को ऐसा लगता है क्योंकि आ, बेटी की शादी हो या बच्चे की पढ़ाई हो, ठीक है, तो ये आढ़तियाज होते हैं जो किसानों को पैसा देते हैं, इंटरेस्ट पे देते हैं बट पैसा देते हैं किसानों को। तो किसान को जब भी ज़रूरत होती है किसान आढ़तियों के पास जाता है, आढ़ती और किसान का रिश्ता बहुत अच्छा होता है। तो that is farmers produce trade and commerce promotion and facilitation act 2020। तो बिल में अगर आपको फिर भी कोई डाउट आता है you can write in the comment section, आप कमेंट सेक्शन में रख सकते हो। अगर आपको फिर भी बिल्स में कोई डाउट आता है, इन बिल्स को टोटली ब्रीफ में मैं पहले भी एक्सप्लेन कर चुका हूँ अपनी प्रीवियस क्लासेस में जब ये बिल इंट्रोड्यूस किए गए थे। तो अब आगे बढ़ते हैं, आगे बात करते हैं। तो अभी सुप्रीम कोर्ट ने इन बिल्स पे ऊपर स्टे लगा दिया है। अब इन बिल्स को अब इम्प्लीमेंटेशन में नहीं लेके आया जाएगा, इसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट एक कमेटी बनाएगा। ये कमेटी डिसाइड करेगी कि बिल पॉजिटिव है या बिल नेगेटिव है, उस अकॉर्डिंगली ही बिल्स को इम्प्लीमेंटेशन में लाया जाएगा या फिर रद्द कर दिया जाएगा। ये सुप्रीम कोर्ट का कहना है। नेक्स्ट आता है हमारे पास मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स। तो देखिए, हर साल रिपब्लिक डे, गणतंत्र दिवस ऑर्गेनाइज किया जाता है। कब? 26 जनवरी को, ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ जनवरी को। अब क्यों ऑर्गेनाइज करते हैं रिपब्लिक डे हम? हर साल रिपब्लिक डे हम ऑर्गेनाइज करते हैं 26 जनवरी को। क्यों? क्योंकि 26 जनवरी 1950 को हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो इम्प्लीमेंटेशन में आया था, ठीक है। और ये बेसिकली पास तो हो गया था छब्बीस छब्बीस नवंबर 1949 को, ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ नवंबर 1949 को ये पास हो गया था, बट ये इम्प्लीमेंटेशन में आया था 26 जनवरी 1950 से, जिस दिन को हम भारत में as a Republic Day organise करते हैं। तो हर साल जब भी रिपब्लिक डे ऑर्गेनाइज किया जाता है तो हर साल हम किसी फॉरेन कंट्री से, ठीक है, किसी अतिथि को, किसी गेस्ट को इनवाइट करते हैं। हर साल हम किसी न किसी गेस्ट को इनवाइट करते हैं। इस साल भी भारत ने किया था। तो इस साल हमने इनवाइट किया था बोरिस जॉनसन को। बोरिस जॉनसन जो कि यूनाइटेड किंगडम के प्राइम मिनिस्टर, यूके के प्राइम मिनिस्टर बोरिस जॉनसन को हमने इनवाइट किया था। बट दुनिया भर में कोविड नाइन्टीन की समस्या और इसी कोविड नाइन्टीन की समस्या के चलते हुए यूके के अंदर पाया गया एक नया स्ट्रेन, एक नया कोविड नाइन्टीन स्ट्रेन। अब इसके चलते हुए बोरिस जॉनसन जी ने आने से मना कर दिया, ठीक है। रिपब्लिक डे बेसिकली हम इस बार ऑर्गेनाइज कर रहे थे, नई दिल्ली में ऑर्गेनाइज करते हैं हम साल, हर साल इसको। तो नई दिल्ली में हर साल किसी ना किसी चीफ गेस्ट को हम इनवाइट करते हैं। तो इस साल जो हमारे अतिथि थे वो थे बोरिस जॉनसन जी। तो बोरिस जॉनसन ने कोरोना वायरस के नए स्ट्रेन के चलते हुए आने से मना कर दिया कि मैं नहीं आऊँगा भैया। पहले तो एक्सेप्ट कर लिया था, बाद में बोलते हैं हम नहीं आएंगे। उसके बाद भारत ने सोचा, जो हमारे प्रवासी भारतीय दिवस के अतिथि थे Chandrika Prasad Santokhi ji, the president of Suriname, Suriname देश के प्रधान, सुरीनेम एक साउथ अमेरिका का देश है, उसके जो राष्ट्रपति हैं चंद्रिका प्रसाद संतोखी, इनको इनवाइट करने की चर्चा थी, बट ये अभी यहाँ पे अतिथि आए थे एज ऑन द गेस्ट, और ये गेस्ट थे प्रवासी भारतीय दिवस कन्वेंशन पे, तो इनको बुलाने की चर्चा थी, इनका नाम आ रहा था, बट नहीं।
मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर ने अनाउंस कर दिया कि इस बार रिपब्लिक डे में कोई भी मुख्य अतिथि नहीं होगा, कोई भी कोई भी अतिथि बाहर से इनवाइट नहीं किया जा रहा है, ठीक है, कोई भी गेस्ट बाहर से नहीं आएगा। ये अनाउंस कर दिया है किसने? मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स के एम्प्लॉय ऑफिसर ऑफिसर्स ने। तो ऑफिसर्स का कहना है कि पाँच दशकों से ये पहली बार ऐसा हो रहा है कि भारत में रिपब्लिक डे पे कोई चीफ गेस्ट नहीं है, कोई चीफ गेस्ट नहीं है। रिपब्लिक डे परेड हर साल 26 जनवरी को नई दिल्ली में ऑर्गेनाइज की जाती है, नई दिल्ली में इसको कंडक्ट किया जाता है। तो इस बार कोई भी चीफ गेस्ट नहीं है, that is announced by the Ministry of External Affair. And इस बार हमारा जो रिपब्लिक डे है यह है सेवेंटी सेकेंड। नेक्स्ट देखते हैं, देखिए इंडिया बन गया है यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का non permanent member. United Nation Security Council United Nation का वो हिस्सा है जो दुनिया में शांति बनाए रखने के लिए काम करती है। अगर कोई कंट्री दुनिया में टेररिज्म को जनरेट करती है, दुनिया में अशांति फैलाती है, तो ये उसके ऊपर एक्शन लेते हैं, ये उसके ऊपर एक्शन लेता है यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल। इसके अंदर पंद्रह मेंबर होते हैं, फिफ्टीन मेंबर होते हैं, पाँच होते हैं परमानेंट, दस होते हैं नॉन परमानेंट, ठीक है, पाँच परमानेंट, दस नॉन परमानेंट। परमानेंट मेंबर तो फिक्स्ड है, नॉन परमानेंट मेंबर हर दो साल बाद दो साल के टेन्योर के साथ होते हैं। तो भारत एक जनवरी 2021 से बैठ गया है यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की नॉन परमानेंट मेंबर्स की कुर्सी पे। तो इसी के चलते हुए भारत को कुछ कमेटीज भी मिली है हेड करने के लिए, टेररिज्म के ऊपर भी। तो टेररिज्म को कॉम्बैट करने के लिए, टेररिज्म को देखने के लिए, टेररिज्म को ख़त्म करने के लिए भारत ने आठ पॉइंट का एजेंडा, एक्शन प्लान बनाकर यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के सामने रखा है। अब बाकी मेंबर्स भी इसको रिव्यू करेंगे और ये देखते हैं हम बेसिकली ये आठ पॉइंट क्या क्या है। इन आठ पॉइंट्स को हम थोड़ा रिव्यू करते हैं कि ये आठ पॉइंट क्या क्या कहते हैं। तो सबसे पहले भारत कहता है कि जो इंटरनेशनल कम्युनिटी है, जो दुनिया भर के बड़े देश या ऑर्गेनाइजेशंस हैं, ठीक है, तो ये जो ये क्या करें, ये जो जो पॉलिटिकल पावर्स हैं, जो दुनिया की ऐसी पॉलिटिकल पावर्स जो टेररिज्म को सपोर्ट करने का काम करती है, उनको रोके, उनको सम्मान करे, उनको सम्मान करे, ठीक है, क्योंकि इस लड़ाई में कोई भी नो इफ या बट नहीं होना चाहिए कि नहीं नहीं वो कर रहा है वो नहीं कर रहा है, ऐसा कुछ नहीं होना चाहिए, ठीक है। हम एक्शन लेंगे, हम एक्शन लेंगे, ऐसा नहीं, एक्शन लेना है, उनको सम्मान करो, उनको रोको, ठीक है। हर कंट्री, हर मेंबर स्टेट अपने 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 लेवल पे इस काबिल हो कि वो टेररिज्म को रोकने के लिए आगे बढ़े, वो टेररिज्म को रोकने के लिए आगे बढ़े। तो जो भी पॉलिटिकल दबाव आता है उसको रोका जाए, उसको रोकने की कोशिश करे इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन। अब इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन में कौन आ जाता है? United Nation Security Council, United Nation, ठीक है। अगर किसी कंट्री में ऐसा काम आता है तो ये ऑर्गेनाइजेशन बीच में आए और इन देशों के ऊपर एक्शन ले।
ये कहना है यूनाइटेड नेशन को भारत का। उसके बाद कि किसी भी तरह का डबल स्टैंडर्ड नहीं होना चाहिए लड़ाई में, लड़ाई में किसी भी तरह का डबल स्टैंडर्ड नहीं होना चाहिए। जो टेररिस्ट हैं वो टेररिस्ट हैं, ठीक है, जो आतंकवादी हैं वो आतंकवादी हैं। अच्छे को अच्छा बुरे को बुरा कहने की हिम्मत रखिए, अच्छे को अच्छा बुरे को बुरा कहने की हिम्मत रखिए। किसी भी तरह का डबल स्टैंडर्ड नहीं होना चाहिए लड़ाई के अंदर, ठीक है। टेररिस्ट और टेररिस्ट, जो आतंकवादी है वो आतंकवादी है, उसको कहिए, बताइए, और कोई दूसरी कंट्रीज आके उसको बचाने की कोशिश ना करे, ठीक है। कि चार देश बोल रहे हैं ये आतंकवादी है, पांचवा देश बचाने के लिए बोल रहा है नहीं ये आतंकवादी नहीं है। तो डबल स्टैंडर्ड नहीं होना चाहिए, प्रॉपर फैक्ट्स के साथ। आतंकवादी है तो आतंकवादी है, अच्छे और बुरे में सही ढंग से भेदभाव, ठीक है, सही ढंग से भेदभाव कीजिए। उसके बाद जो बेसिकली कमेटीज, जो वर्किंग कमेटीज यहाँ पे काम कर रही हैं दुनिया भर में टेररिज्म को रोकने के लिए, उनके अंदर और ट्रांसपेरेंसी लेके आई जाए, उनके वर्किंग मेथड्स को और इम्प्रूव किया जाए, उनको और पावर्स प्रोवाइड की जाए ताकि इफेक्टिव वे में वो टेररिज्म को रोकने का काम कर सके। तो जो भी कमेटीज़ यहाँ पे काम कर रही हैं उनकी वर्किंग में रिफॉर्म्स लेके आ जाए, ट्रांसपेरेंसी लेके आई जाए, उनको और आगे बढ़ाने का काम किया जाए ताकि वो टेररिज्म को अच्छे वे में रोकने का काम कर सके। अगर किसी कमेटी में पावर है, ठीक है, सैंक्शंस लगाने की, तो वो उसको और रिफॉर्म्स करो ताकि वो अच्छे वे में सैंक्शंस लगा के टेररिज्म को रोकने का काम करे, टेररिज्म को रोकने का काम करे। और देखते हैं क्या बोला भारत ने। इसके बाद भारत का कहना है कि जो ऐसे देश हैं जो दुनिया में लोगों को आपस में लड़वाने का काम करते हैं, दो हिस्सों में बांटने का काम करते हैं, दुनिया में टकरार पैदा करवाते हैं, ठीक है, एक होता है ना कान भरने वाला आदमी, ठीक है, तो वो चीज़ें ख़त्म होनी चाहिए, ठीक है। इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन इन चीज़ों को रिव्यू करें, ठीक है, जो ऐसी एक्सक्लूसिविस्ट थिंकिंग है, ठीक है, इसको ख़त्म किया जाए, इसको रोका जाए, जो कि दुनिया को बांटने का काम करती है, जो कि दुनिया को बांटने का काम करती है और दुनिया में सोशल हार्म पहुंचाती है, ठीक है, इसको रोकने का काम किया जाए। उसके बाद delisting and enlisting of entities and individuals under United Nations sanctions must be done objectively and the proposals in this regard must be examined before circulation. कि अगर आप किसी कंट्री को सैंक्शंस के अंदर रख रहे हो या सैंक्शन से उसके सैंक्शंस को रिमूव कर रहे हो तो उसको अच्छी तरह से पहले एग्जामिन कर लें, उसको अच्छी तरह से पहले चेक कर लें, ठीक है, कि क्या उसको उसके अंदर लिस्ट के अंदर सैंक्शंस के अंदर लेके आना या सैंक्शन से बाहर करना क्या वाकई अभी सही है, अभी वक्त है, ठीक है, क्या इसको कर देना चाहिए, क्या कंट्री टेररिज्म को सपोर्ट कर रही है या नहीं कर रही है, ये सारी चीज़ें सर्कुलेशन में लेके आने से पहले पूरी अच्छी तरह से जांच कर लेनी चाहिए। उसके बाद जो देश, ठीक है, टेररिज्म को सपोर्ट करते हैं, ठीक है, बेसिकली बहुत सारी जगह पे ऐसा होता है कि टेररिज्म जो होता है वो बड़े बड़े पावर्स के चलते हुए होता है, ठीक है। टेररिस्ट ग्रुप से होते हैं वो एक देश में अपना संगठन बना लेते हैं, अपने लिंक्स बना लेते हैं बड़े बड़े लोगों के साथ और फिर क्राइम को करते हैं। तो इन सब चीज़ों को रोकने के लिए अच्छे लेवल पे काम करना चाहिए, ठीक है। इन सब चीज़ों को अच्छे लेवल पे रोकने के लिए काम करना चाहिए और अच्छे वे में जो जो पर्सन्स इसमें इंक्लूड होते हैं, ठीक है, जो पाए जाते हैं उनके ऊपर भी स्ट्रिक्ट एक्शन लेना चाहिए, स्ट्रिक्ट एक्शन लेना चाहिए। इस तरह से वर्किंग होनी चाहिए कि ये जो टेररिज्म है इसको पूरी तरह से ख़त्म किया जाए, इसको पूरी तरह से ख़त्म किया जाए। अब भारत कहता है कि टेरर फंडिंग जो होती है, ठीक है, टेररिज्म के लिए जो फंडिंग आती है इसको रोकने का काम अच्छे लेवल पे करना चाहिए। अब टेरर फंडिंग को देखने का काम कौन करता है? Financial action task force, FATF, financial action task force. तो फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स, ठीक है, ग्रे लिस्ट ब्लैक लिस्ट में डाल देती है। तो ये अच्छे लेवल पे इसको सबको जज करना चाहिए, ठीक है, और कंट्रीज के ऊपर स्ट्रिक्ट एक्शन लेना चाहिए ताकि वो टेरर फंडिंग ना कर सके, टेरर फाइनेंसिंग ना कर सके, क्योंकि ये टेरर फंडिंग जहाँ होती है, ठीक है, वहाँ टेररिज्म हो गई, वहाँ टेररिज्म हो गई। तो टेरर फंडिंग को रोकना ये एक अच्छा पर्सपेक्टिव है इसके लिए, टेरर फंडिंग को रोकने, टेरर को रोकने के लिए, टेररिज्म को रोकने के लिए। उसके बाद यूनाइटेड नेशन की वो बॉडीज़ जो टेररिज्म को रोकने के लिए काम करना चाहती हैं, काम कर रही हैं, उनको प्रॉपर फंडिंग दी जाए। उनको किसी भी तरह की फंडिंग की कमी नहीं होनी चाहिए, उनको किसी भी तरह की फंडिंग नहीं होनी चाहिए। जो जो चीज़ों की रिक्वायरमेंट उनको है उनको दो, ताकि टेररिज्म को अच्छे वे में रोका जाए। दुनिया भर में टेररिज्म को ख़त्म करने का ये एजेंडा भारतवर्ष ने दिया है, भारत ने ये दिया है कि दुनिया भर से हमें टेररिज्म को समाप्त करना है, टेररिज्म को समाप्त करके रहेंगे। और जो भी इसके लिए फंडिंग होती है, जो देश फंडिंग करता है उसके ऊपर स्ट्रिक्ट एक्शन लिया जाएगा, ठीक है। टेररिस्ट है तो टेररिस्ट बोलने की हिम्मत होगी और उसको रोक भी लगाई जाएगी, सज़ा भी मिलेगी, सब कुछ प्रॉपर वे में एक ऑर्गेनाइज्ड मैनर में किया जाएगा। क्योंकि अब भारत बैठ गया यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की कुर्सी पे। कौन कुर्सी पे, कहाँ पे मेंबर बन गया है, कुर्सी पे भी बैठेगा अगस्त में, अगस्त में, अगस्त 2021 में एक महीने के लिए मेम, आ, इसके चेयरमैन की कुर्सी पे बैठेगा, क्योंकि जो इसका चेयरमैनशिप होता है, जो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का चेयरमैनशिप होता है वो हर महीने चेंज होता है। अभी जैसे तुनीसिया के पास है, अभी इस महीने जो इसका प्रेसिडेंटशिप है, चेयरमैनशिप है, वो तुनीसिया के पास है।
ठीक है। और भारत बैठेगा अगस्त 2021 में और एक महीने के लिए बैठेगा, फिर 2022 में फिर से एक महीने के लिए बैठेगा। यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी काउंसिल की अगर मैं बात करूं तो मैंने जैसे बताया इसके 15 मेंबर हैं, 5 परमानेंट, 10 नॉन परमानेंट। तो परमानेंट, परमानेंट मेंबर कौन कौन से हैं? China, UK, France, Russia and USA, ये हैं 5 परमानेंट मेंबर। और नॉन परमानेंट मेंबर कौन कौन से हैं ये भी देख लीजिए। अभी परमानेंट, अभी कौन कौन से नॉन परमानेंट? भारत है, Estonia, Kenya, Ireland, Mexico, Norway, Niger, Saint Vincent and the Grenadines, Vietnam and Tunisia. ये 10 देश हैं जो कि नॉन परमानेंट मेंबर हैं यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी काउंसिल के। तो I hope Bharat का जो 8 एजेंडा है आपको समझ में आया होगा। अब बढ़ते हैं आगे, नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट हमारे पास है भारत, यूएसए ने, यूएसए ने क्यूबा को डिक्लेयर कर दिया as a state sponsor of terrorism. Cuba, हालांकि क्यूबा को पहले भी डिक्लेयर किया गया था बट बाद में रिमूव कर दिया गया था। अब यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका ने फिर से इसको डिक्लेयर कर दिया है। तो बेसिकली दुनिया भर में जो कंट्रीज़ हैं इंटरनेशनल लेवल पे टेररिज्म को प्रमोट करते हैं, ठीक है, टेररिज्म को स्पॉन्सर करते हैं, उनको यूएसए अंडर डाल देता है स्टेट स्पॉन्सर ऑफ टेररिज्म की लिस्ट के अंदर, ठीक है, इन कंट्रीज़ को यूएस डाल देता है। ये लिस्ट पहली बार रिलीज की गई थी 1979 में। फर्स्ट टाइम इस लिस्ट का, the state sponsor of terrorism list का जो इनिशियलाइजेशन है, जो इसका इनिशियल फेज है, वो 1979 में स्टार्ट हुआ था और पहली बार Iraq, Libya, Syria and South Yemen को इसमें इंक्लूड किया गया था। उसके बाद क्यूबा को भी ऐड किया गया था 1992 में। उसके बाद ईरान को भी ऐड किया गया 1984 में। अब ये कंट्रीज ऐड ऑन हो गई। इसके बाद क्या हुआ, नॉर्थ कोरिया को ऐड किया गया और सूडान को भी ऐड किया गया। नॉर्थ कोरिया को 1988 में एंड सूडान को 1993 में ऐड कर दिया गया इस लिस्ट के अंदर। बट इन कंट्रीज को धीरे धीरे रिमूव भी किया गया। अब रिमूवल भी देख लेते हैं। अब साउथ यमन जो था इसको रिमूव कर दिया गया 1990 में। साउथ यमन जो था, जो कि यहाँ पे ऐड किया गया था 1979 में, इसको 1990 में रिमूव कर दिया गया। उसके बाद इराक को भी रिमूव कर दिया गया, ठीक है, 1982 में रिमूव कर दिया गया और फिर ऐड कर लिया गया, फिर 2004 में फिर से यहाँ पे रिमूव कर दिया गया, ठीक है। उसके बाद लीबिया, लीबिया को 2006 में निकाल दिया गया लिस्ट से बाहर। नॉर्थ कोरिया को रिमूव कर दिया गया 2008 में एंड फिर से 2017 में ऐड किया गया। 2017 में यूएस और नॉर्थ कोरिया के बीच में काफ़ी टकराव था, जिसके चलते हुए 2017 में इसको ऐड ऑन किया गया था।
अब क्यूबा को 2015 में रिमूव कर दिया गया था। क्यूबा, क्यूबा जो कि ऐड किया गया था 1992 में, 2015 में इसको रिमूव कर दिया गया था, बट अभी इसको फिर से ऐड कर दिया गया, इसको फिर से ऐड कर लिया गया, इसको फिर से ऐड कर लिया गया। और 2020 में, 2020 में सूडान ने, सूडान ने इजराइल के साथ एक पीस एग्रीमेंट साइन किया। सूडान ने इजराइल के साथ एक पीस एग्रीमेंट साइन किया था, ठीक है। इजराइल और सूडान के बीच में पहले यूएई और बहरीन ने भी किया था, उसके बाद सूडान ने भी पास, सूडान ने भी एग्रीमेंट साइन किया। तो सूडान को यूएस ने, क्योंकि इजराइल और जो ये देश थे इनकी दोस्ती के बीच में अगर कोई देश था, मतलब दोस्ती करवाने वाला अगर कोई देश था वो था यूएसए। तो यूएसए ने देखा कि अब इजराइल और सूडान की दोस्ती भी हो गई है, तो उसके चलते हुए यूएसए ने सूडान को रिमूव कर दिया था state sponsor of terrorism list से। तो रीसेंट कंट्री जो है, ठीक है, एक क्वेश्चन ऐसा भी आ सकता है कि which country has been recently removed from the list of state sponsor of terrorism, that is Sudan. ये सूडान देश है जिसको 2020 में रिमूव किया था due to the due to the Israeli Sudan normalisation agreement, इसको रिमूव कर दिया गया था। अब कौन कौन से जो कंट्री हैं वो इस लिस्ट के अंदर बसे हुए हैं, ठीक है। अभी कौन कौन से कंट्री हैं? ईरान है, सीरिया है, नॉर्थ कोरिया है और एक क्यूबा जो अभी ऐड किया गया। तो ये चार देश अभी इस लिस्ट के अंदर है, ठीक है। The state sponsor of terrorism, Iran, Syria, South Korea, sorry Iran, Syria, North Korea and Cuba, ये चार देश आप देख सकते हो, that is in the list of state sponsor of terrorism by USA. तो ध्यान रखिएगा, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। तो क्यूबा को अभी ऐड किया है किसने? यूएसए ने, यूएसए ने ऐड किया। और बाकी के तीन देश कौन कौन से? Iran, Syria, North Korea, state sponsor of terrorism. अब यूएस ने क्यूबा को ऐड किया स्टेट स्पॉन्सर ऑफ टेररिज्म की लिस्ट में। उसके बाद यूएस ने, अब डोनाल्ड ट्रंप जाने वाले हैं, आखिरी हफ्ता बचा है उनका, ठीक है, तो जाते जाते भैया कुछ काम और कर जाएं। तो यूएस ने क्या किया, यूएस का जो डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस है उसने क्या किया, नो चाइनीज कंपनीज को, नो चाइनीज कंपनी को including the famous cellphone company Xiaomi, ठीक है, Xiaomi को और कुछ इसके जैसी और कंपनीज को, that is Commercial Aircraft Corporation of China, COMAC बोलते हैं इसको, और एक बेसिकली चाइना की एक, एक बहुत बड़ी ऑयल कंपनी है, उसको, इनको निकाल दिया गया, यूएस में ब्लैकलिस्ट कर दिया गया कि यूएस में अब ये काम नहीं करेंगी, अब ये यूएस में काम नहीं करेंगी, ये डिक्लेयर कर दिया गया यूएस की डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस के द्वारा।
अब बेसिकली ऐसा क्यों किया गया? ऐसा किया गया मिलिट्री लिंक्स के चलते हुए। मिलिट्री लिंक्स का रीज़न दिया गया यूएस डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस के द्वारा, यूएस डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस के द्वारा। देखिए नवंबर 2020 में क्या हुआ था? नवंबर 2020 में भी लगभग 60 ऐसी ऐप्स को बैन किया गया था, ठीक है। और तब डोनाल्ड ट्रंप ने यह अनाउंस किया था कि जो भी यूएस के इन्वेस्टर्स हैं जिन्होंने चाइनीज कंपनीज में इन्वेस्टमेंट किया हुआ है, ये एक साल तक अपनी जो इन्वेस्टमेंट है, ठीक है, ये जो एक साल तक अपनी जो इन्वेस्टमेंट है चाइनीज़ कंपनी के अंदर, इसको वापस कर लेंगे, यानी कि डिवेस्ट कर देंगे, अपना पैसा बाहर निकाल देंगे। ये डोनाल्ड ट्रंप ने अनाउंस कर दिया था, ये डोनाल्ड ट्रंप ने अनाउंस कर दिया था। अब एक बेसिकली जैसे एक ऑयल कंपनी है, मैंने बताया, that is commerce depart China National Offshore Oil Corporation. देखिए चाइना की कुछ अदर कंट्रीज के साथ लड़ाई चलती रहती है साउथ चाइना सी को लेके, क्योंकि चाइना को आप देखते हो, चाइना की नीति आप देखते हो, जैसे एल एल ए सी पे यहाँ पे भारत के अंदर भी बसा हुआ है, ठीक है, चाइना बैठा हुआ है आके लद्दाख पे, उसके बाद अरुणाचल प्रदेश में चाइना हर जगह जगह हड़पने पे लगा हुआ है। जैसे उसने पहले तिब्बत था, ठीक है, अपनी जगह, अपने एरिया को, अपनी टेरिटरी को बढ़ाने में लगा हुआ है। तो वैसे ही सी लेवल पे भी चाइना ऐसा ही करता है। तो साउथ चाइना सी के अंदर भी चाइना के इशू होते रहते हैं कंट्रीज़ के साथ। तो वहाँ पे एक ऑयल कॉर्पोरेशन कंपनी है, that is China National Offshore Oil Corporation company. ये ड्रिलिंग एक्सरसाइज करती रहती है, ये ऑफशोर ड्रिलिंग एक्सरसाइजेस करती रहती है ये कंपनी, ठीक है। और यूएसए यहाँ पे साउथ चाइना सी में अदर कंट्रीज को प्रोटेक्ट करने का काम करता है। तो बेसिकली चाइना कौन कौन सी कंट्री से बेसिकली यहाँ पे झगड़ता रहता है, किस किस कंट्री के साथ हड़प होती है। वियतनाम है, फिलीपींस है, ब्रुनई है, ताइवान है, मलेशिया है, इन कंट्रीज़ के साथ। तो यहाँ पे यूएस ने ये जो कंपनी है जो साउथ चाइना सी के अंदर अपनी पावर दिखाती है ऑफशोर ड्रिलिंग करके, ठीक है, तो इसको अब बैन कर दिया है, ब्लैक लिस्ट कर दिया यूएसए के अंदर। अब ये यूएसए के अंदर काम नहीं करेगी, इसको ब्लैक लिस्ट कर दिया गया यूएसए के द्वारा। तो नो कंपनीज को यहाँ पे ब्लैक लिस्ट किया गया, including the some major companies Xiaomi and China National Offshore Oil Corporation. आगे देखते हैं, जापान की सरकार ने जापान की सरकार ने भारत सरकार को 30 बिलियन जापानीज येन का लोन दिया। जापान की सरकार ने बोला कि हम भारत को 30 billion Japanese yen, that is लगभग 2113 करोड़ रुपए का लोन प्रोवाइड कर रहे हैं, क्योंकि भारत कोविड 19 से निपटने के लिए बहुत अच्छे लेवल पे एफर्ट कर रहा है। तो ये भारत अपने आप को भी बचाएगा और दुनिया को बचाने का काम भी कर रहा है। जैसे कि हम जानते हैं कि दो वैक्सीन यहाँ पे भारत में लॉन्च हो चुकी है, तो इसी के चलते हुए ये यूएस जापान ने यहाँ पे सपोर्ट प्रोवाइड की है।
कि भारत कोविड नाइन्टीन को जल्दी से जल्दी टैकल कर पाए, भारत जल्दी से जल्दी टैकल कर पाए। और ये कोई ग्रांट नहीं है, दिस इज़ अ लोन, ये लोन अमाउंट है जो जापान की सरकार ने प्रोवाइड किया, जापान की सरकार ने प्रोवाइड किया लोन अमाउंट है इक्कीस सौ तेरह करोड़ रुपए बोल सकते हो, या फिर थर्टी बिलियन जापानीज येन, क्योंकि जापान की करेंसी है येन, ठीक है। राजधानी है टोक्यो। जापान के जो प्राइम मिनिस्टर है इनका नाम है योशिहिदे सुगा, योशिहिदे सुगा ये प्रधानमंत्री हैं जापान के, जापान के प्रधानमंत्री। नेक्स्ट बात करें तो भारत ने जापान के साथ एमओयू भी साइन किया, मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया, that is in the field of information and communication technology, ICT की फील्ड में भारत ने जापान के साथ मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया। मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग होता है देखिए एक वर्चुअल एग्रीमेंट। अब भारत सरकार इसको, कैबिनेट हमारा इसको अप्रूवल देगा तब ये इंप्लीमेंटेशन में आना शुरू हो जाएगा। अब दोनों कंट्रीज इस एमओयू के दौरान क्या करेंगी, तो दोनों countries international sorry information and communication technologies की फील्ड को आगे बढ़ाने का काम करेंगी। अब इस फील्ड में क्या क्या आता है, फाइव जी टेक्नोलॉजीज, ठीक है, fifth generation technologies, telecom security, submarine optical fibre cable system, ठीक है, जो कि भारत के आइलैंड्स तक पहुंचाया जाएगा। उसके बाद स्पेक्ट्रम मैनेजमेंट होगा, स्मार्ट सिटीज़ होंगी, high altitude platform for broadband, ठीक है, जो बेसिकली पहाड़ों में जहाँ पर ब्रॉडबैंड कनेक्शन अभी तक नहीं पहुंचा है वहाँ पर सर्विसेज पहुंचाई जाएंगी। जापान हमारी हेल्प करेगा क्योंकि हम जानते हैं जापान टेक्नोलॉजी को लेके काफ़ी आगे है, तो जापान यहाँ पे सहायता करेगा हमारी, और जिन फील्ड्स में हम जापान की सहायता कर सकते हैं हम जापान की सहायता करेंगे, और भारत और जापान दोनों एक दूसरे की सहायता करने वाले हैं in the field of information and communication technologies. तो भारत और जापान। नेक्स्ट बात करें तो भारत और यूनाइटेड अरब एमिरेट्स के बीच में एमओयू साइन हुआ था साइंटिफिक एंड टेक्निकल कोऑपरेशन को लेके। ये एमओयू काफ़ी पहले साइन हुआ था, अभी हम इसकी चर्चा ये कर रहे हैं इसलिए कर रहे हैं क्योंकि भारत सरकार ने, हमारे कैबिनेट ने इसको अप्रूवल दे दिया है। तो कैबिनेट ने अप्रूव कर दिया है भारत और यूएई के बीच में साइंटिफिक एंड टेक्निकल कोऑपरेशन। अब इस साइंटिफिक एंड टेक्निकल कोऑपरेशन के बीच में दोनों देशों के जो फेमस साइंटिस्ट हैं, स्कॉलर्स हैं, ये आएंगे, एक दूसरे के कंट्रीज़ के अंदर जाएंगे, ठीक है, विजिट्स करेंगे, रिसर्च करेंगे, ठीक है, जो भी ट्रॉपिकल साइक्लोन्स हैं उनको फोरकास्ट करने की पहले से कोशिश करेंगे, ठीक है, सुनामी अर्ली वार्निंग सेंटर की सहायता ली जाएगी, यहाँ पे सुनामीज को पहले से प्रोटेक्ट कर लिया ताकि डिजास्टर होने से बचाया जा सके, ठीक है, डिजास्टर्स होने से बचाया जा सके। सिस्मोलॉजी की फील्ड में दोनों देश एक दूसरे को सहायता करेंगे, चाहे वो बेसिकली अरेबियन सी हो चाहे ओमान सी हो, दोनों ही कंट्रीज एक दूसरे की सहायता करने वाले हैं, ठीक है। और जो सैंड एंड डस्ट से होने वाले बेसिकली नुकसान होता है, जो स्टॉर्म्स होते हैं, इनको भी रोकने का काम किया जाएगा, इनको भी रोकने का काम किया जाएगा ताकि इनके बारे में पहले से हम जानकारी मिल सके। तो दोनों देश इसके लिए भी एक दूसरे की सहायता करेंगे, भारत और यूएई।
नेक्स्ट है thirteenth India Vietnam defence security dialogue. Bharat और वियतनाम के बीच में अभी डिफेंस सिक्योरिटी डायलॉग कंडक्ट किया गया, जो कि भारत की तरफ से भारत के डिफेंस सेक्रेटरी अजय कुमार जी ने वियतनाम के लेफ्टिनेंट जनरल निग्यून ची विन, जो कि डेप्यूटी डिफेंस मिनिस्टर है वियतनाम के, उनके साथ मिलके बातचीत करके इसको ऑर्गेनाइज किया गया डिफेंस सिक्योरिटी डायलॉग को। अब देखिए पिछले महीने की अगर मैं बात करूं, दिसंबर 2020 में भारत और वियतनाम के बीच में सात एमओयू साइन किए गए थे डिफरेंट डिफरेंट फील्ड में, ठीक है, चाहे वो न्यूक्लियर एनर्जी की फील्ड हो या फिर डिफेंस सेक्टर हो, तो सात एमओयू साइन किए गए थे। तो उस एमओयू में डिसाइड किया गया था कि जो हमारा डिफेंस है उसके लिए five million dollars Indian grant दी जाएगी, जिसके चलते हुए वियतनाम के अंदर आर्मी सॉफ्टवेयर पार्क बनाया जाएगा। वियतनाम के अंदर जो नेशनल कॉम नेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनिवर्सिटी है वहाँ पे बनाया जाएगा आर्मी सॉफ्टवेयर पार्क, ठीक है। ये कहाँ पे? वियतनाम के अंदर जो भारतीय एम्बेसी है हनोई में, वहाँ पे इसको बनाया जाएगा। तो ये भारत ने बात करी थी कि भारत फाइव मिलियन डॉलर का ये ग्रांट देगा। तो डिफेंस सेक्टर की डील थी, तो और सात एमओयू पहले से साइन हुए थे, अभी सिर्फ बातचीत हुई है कोई उन्हीं एमओयूज को लेके, उन्हीं एमओयूज को लेके। तो वियतनाम, वियतनाम जिसकी राजधानी है हनोई। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है सागर अन्वेषिका। देखिए हमारे जो हेल्थ मिनिस्टर हैं डॉक्टर हर्षवर्धन जी, इन्होंने बेसिकली लॉन्च किया है एक research vessel that is Sagar Anveshika. ये सागर अन्वेषिका जो है ये कोस्टल रिसर्च वेसल है, ठीक है, जो कि साइंटिस्ट की हेल्प करेगा डीप ओशन स्टडी में, ओशियन की स्टडी में, ओशियंस को और आगे एक्सप्लोर करने के लिए, ठीक है, ओशियंस की प्रॉपर जानकारी को हासिल करने के लिए ये साइंटिस्ट की हेल्प करने वाला है ये कोस्टल रिसर्च वेसल सागर अन्वेषिका, जिसको भारत में ही बनाया गया है। तो कहाँ इसको बनाया गया है, दैट इज़ इम्पॉर्टेंट. तो इसको बनाया गया है तीतागढ़ मरीन लिमिटेड कोलकाता ने इसको बनाया है, इसको डेवलप किया है किसके लिए? National Institute of Ocean Technology Chennai के लिए, ठीक है। यानी कि ये National Institute for of National Institute of Ocean Technology Chennai को सौंप दिया गया है by the Titagarh Marine Limited Kolkata. तो ओशंस की अच्छी स्टडी के लिए, ठीक है, अच्छे लेवल पे रिसर्च करने के लिए, ताकि जो हमारा इंडियन कोस्टल डिपार्टमेंट है, कोस्ट विभाग है हमारा, उसको और अच्छे लेवल पे हम लेके जा सके, उसको और अच्छे लेवल पे हम लेके जा सके।
ठीक है, अब कोस्ट गार्ड की बात करूं या ओशंस की बात करें तो पिछले साल का जब यूनियन बजट आया था तो सरकार ने बात करी थी ब्लू इकोनॉमी को बढ़ाने की। तो ब्लू इकोनॉमी को बढ़ाने के लिए टेक्नोलॉजी का सहारा तो लेना पड़ेगा। तो ओशंस को जितनी अच्छी तरह से हम जान पाएंगे, ओशंस की आने वाली प्रॉब्लम्स को या ओशंस की स्टडी हम जितने अच्छे लेवल पे कर पाएंगे, उसी हिसाब से हम ब्लू इकोनॉमी को भी आगे बूस्टअप करने की चर्चा कर सकते हैं। तो that is, यहाँ पे हमने बात की इस वेसल की, इस वेसल की, कोस्टल वेसल की। नेक्स्ट, अब बात आते हैं कुछ एनवायरनमेंट की। तो पेप्सिको, पेप्सिको फूड कंपनी पेप्सिको, पेप्सिको जो कि पेप्सी वगैरह ड्रिंक बनाती है, लेज कुरकुरे बनाने वाली जो कंपनी है वो है पेप्सिको। तो पेप्सिको ने अनाउंस किया कि ये अपनी ग्रीन हाउस गैस एमिशंस को 2030 तक रिड्यूस कर देगा, 2030 तक रिड्यूस कर देगा। इसने ये बोला कि इसका जो absolute green house gas emission है इसको ये 75% तक डिक्रीज कर देगा 2030 तक, एंड जो इसका इनडायरेक्ट वैल्यू चेन है वो उसको 40% तक ही डिक्रीज पाएगा, कर, कर पाएगा 2030 तक। जो डायरेक्ट ऑपरेशन है उसको 75%, जो इनडायरेक्ट ऑपरेशन है उसको 40% 2030 तक, and net zero carbon emission बनेगा 2040 तक। देखिए as per Paris climate agreement हमारा जो टारगेट है दुनिया भर का वो 2050 तक है नेट जीरो कार्बन एमिशन का, और पेप्सिको ने बोला है कि वो 2040 तक यहाँ पे डिक्लेयर करेगा खुद को नेट जीरो कार्बन एमिशन। ठीक है, नेट जीरो कार्बन एमिशन को ये अचीव करेगा 2040 तक, ये पेप्सिको कंपनी ने अनाउंस कर दिया है। पेप्सिको कंपनी बहुत अच्छी, बहुत ही बड़ी कंपनी है दुनिया भर की, तो हर साल बहुत अच्छे लेवल पे ग्रीन हाउस गैसेस को ये प्रोड्यूस करती है। तो ये अगर ये एमिशन कर रही है तो बहुत अच्छे लेवल पे यहाँ पे काम है होगा। ठीक है, तो बहुत अच्छे लेवल पे ये काम होगा। नेक्स्ट है सी वीगल 21। देखिए हमारा जो कोस्टल डिपार्टमेंट है, इंडियन कोस्ट डिपार्टमेंट है, ये हर साल सी वीगल एक्सरसाइज को कंडक्ट करता है साल में दो बार, साल में दो बार सी वीगल एक्सरसाइज को कंडक्ट किया जाता है। ठीक है, तो अभी इसका सेकंड फेज था जिसको हमने कंडक्ट किया है सी वीगल 21 का। तो 13 कोस्टल स्टेट्स ने एंड यूटीज ने मिलकर इसको ऑर्गेनाइज किया है। तो हमारा जो कोस्ट लाइन जो फैला हुआ है सेवेंटी फाइव हंड्रेड सिक्सटीन किलोमीटर का, उसने पूरी जगह पे इसको ऑर्गेनाइज किया गया इस सी विगिल 21 को। तो इसमें बेसिकली हमारी जो कोस्ट गार्ड फोर्स हैं उसमें हम जो जो बेसिकली स्किल्स को बूस्टअप करने का काम करते हैं कि क्या क्या हमारे पास स्किल्स हैं उसको शोकास्ट करने का काम किया जाता है। सी विगिल 21, सी विगिल 21, ठीक है। एंड हर दो साल में एक बार यहाँ पे सी विगिल के साथ साथ एक और एक्सरसाइज जिसका सी विगिल हिस्सा है ऑर्गेनाइज की जाती है, थिएटर लेवल एक्सरसाइज, जिसका नाम है ट्रॉपेक्स। ठीक है, जिसका नाम है TROPEX, that is theatre level, theatre level readiness, readiness operational exercise, नेक्स्ट है डिफेंस की बात करते हैं तो इंडियन आर्मी ने इंडियन आर्मी ने न, नवी मुंबई बेस्ड एक कंपनी के साथ 20 मिलियन डॉलर का कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है switch unmanned aerial vehicle drones को लेके। अनमैंड एरियल व्हीकल ड्रोन्स को लेके यहाँ पे 20 मिलियन डॉलर का एक कॉन्ट्रैक्ट साइन किया गया भारतीय सेना के द्वारा। किस कंपनी से? नवी मुंबई बेस्ड एक company, that is Idea Forge, इस कंपनी के साथ। तो ये जो ड्रोन्स यहाँ पे बना के दिए जाएंगे, ये अनमैंड एरियल व्हीकल्स ड्रोन्स जो हैं, ठीक है, ये वर्टिकल टेक ऑफ या लैंडिंग कर सकते हैं और बेसिकली दिन रात दिन रात ऊंचाइयों पे, जैसे लद्दाख जैसी जगह पे, ठीक है, जहाँ पे चाइना के साथ हमारा डिस्प्यूट रहता है, ऐसी जगह पे, और बहुत ही ख़राब एनवायरनमेंट के चलते हुए भी, ताकि ख़राब एनवायरनमेंट का सहारा लेके दुश्मन हमारे देश में ना घुसे, ये वहाँ पे सर्वाइलेंस करने का काम करेंगे ये ड्रोन्स, ये unmanned aerial vehicles drone, switch drones. इस स्विच ड्रोन्स को बनाया गया है आइडिया फोर्ज के द्वारा, आइडिया फोर्ज के द्वारा। बेसिकली यहाँ पे अनमैंड एरियल व्हीकल ड्रोन्स की ज़रूरत थी इंडियन आर्मी को, उसके चलते हुए यहाँ पे जो प्रोसेस था वो रखा हुआ था कि सरकार, इंडियन आर्मी ने कि हमें ज़रूरत है, और आइडिया फोर्ज ने अच्छे लेवल पे ये बना के दिया है, ठीक है, तो जिसके चलते हुए इसको ये टेंडर दे दिया गया, इसको ये टेंडर दे दिया गया। तो एक साल के अंदर अंदर इंडियन आर्मी को ये अनमैंड एरियल व्हीकल्स ड्रोन्स सौंप दिए जाएंगे, सौंप दिए जाएंगे by the Idea Forge, by the Idea Forge. 20 million dollar का ये एग्रीमेंट साइन किया गया। नेक्स्ट है भारत सरकार के अपनी बनाई हुई एक पिस्टल एस्मी। अस्मी, अस्मी का मतलब होता है pride, self respect and hard work, क्योंकि इसको इंडिजीनियसली बनाया गया है। इसको बनाया है इन्फेंट्री स्कूल, जो कि मिलिट्री हेडक्वार्टर का इन्फेंट्री स्कूल है इसने, और डीआरडीओ का armament research and development establishment ERD जो कि पुणे में है, ठीक है। सिर्फ चार महीने के अंदर अंदर इन्होंने ये गन तैयार की है, जो कि नाइन एम एम बुलेट के साथ, नाइन एम एम बुलेट के साथ एक मशीन पिस्टल है, ठीक है। मशीन पिस्टल होते हैं जो छर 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 करके गोलियां छोड़ती है, एक सिंगल सिंगल करके नहीं, मल्टीपल आप फायर कर सकते हो। तो that is Asmi, that is Asmi. तो एक मशीन गन यहाँ पे बनाई गई है, एक मशीन पिस्टल यहाँ पे बनाया गया है। नेक्स्ट है कोलाब कैड सॉफ्टवेयर। देखिए नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर्स ने सीबीएसई के साथ मिलके एक सॉफ्टवेयर लॉन्च किया है, that is Collab CAD software. अब कैड की बात, अब आपने कैड सॉफ्टवेयर के बारे में सुना होगा, ठीक है। कैड जो हमारा सॉफ्टवेयर होता है, डिज़ाइनिंग सॉफ्टवेयर, जो कि बहुत सारी डिज़ाइनिंग कंपनीज यूज़ करती हैं, ठीक है। तो यहाँ पे कोलैब कैड सॉफ्टवेयर लॉन्च किया गया है। ये कोलैब कैड सॉफ्टवेयर जो है ये इंजीनियरिंग सहायता प्रोवाइड करेगा स्टूडेंट्स को, ठीक है। और जो टीचर्स हैं, जो फैकल्टी है इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट्स की, जो डिज़ाइन पढ़ाते हैं बच्चों को, डिज़ाइन सिखाने वाली फैकल्टीज़ हैं, ये उनको यहाँ पे सहायता प्रोवाइड करेगा, ठीक है। तो जो भी हम डिज़ाइंस बनाते हैं उन डिज़ाइंस को और अच्छे वे में मॉडिफाई करने के लिए और अच्छे वे में लेके जाने के लिए ये कोलैब कैड सॉफ्टवेयर काम आने वाला है, ये कोलैब कैड सॉफ्टवेयर काम आने वाला है, ठीक है। तो स्टूडेंट्स को और अच्छे लेवल पे मूव ऑन करवाने के लिए, स्टूडेंट्स को और अच्छे लेवल पे स्किल्स प्रोवाइड करवाने के लिए, डिज़ाइन लेवल पे देश को और आगे लेके जाने के लिए ये software Collab CAD software launch किया गया, ये कोलैब कैड सॉफ्टवेयर लॉन्च कर दिया गया, ठीक है। इस सॉफ्टवेयर की सहायता से three D design three D design बनाए जा सकेंगे, ठीक है। अटल टिंकरिंग लैब्स, ठीक है, जो कि नीति आयोग ने स्टार्ट की हुई है, जो कि बच्चों को अच्छे लेवल पे स्किल्स प्रोवाइड करवाने का काम करती हैं। तो स्टूडेंट्स इसके सहारे लेके अच्छे लेवल पे डिज़ाइन बना सकेगा, ठीक है, अच्छे लेवल पे डिज़ाइन बना सकेगा। और ये जो सॉफ्टवेयर है ये John Linux and operating system platform यानी कि विंडोज़ पे भी चलेगा और लाइनक्स पे भी चल सकता है, और ये दोनों प्लेटफॉर्म पे चलेगा, चाहे वो स्टैंड अलोन हो चाहे वो क्लाइंट सर्वर मोड हो, दोनों पे ही इसको वर्क किया जा सकता है। तो एक डिज़ाइनिंग का सॉफ्टवेयर लॉन्च किया गया। सिंपल वे में अगर मैं बात करूँ, जैसे ऑटो कैड है, कैटिया है, ठीक है, सॉलिड वर्क्स प्रो ई आपने सुना होगा, तो उसी तरफ से एक डिज़ाइनिंग सॉफ्टवेयर लॉन्च किया गया, three D designing software that is Collab CAD, इसको लॉन्च किया गया भारत के अंदर। तो बच्चों ये था हमारा current affairs, the current GK of second week of January 2021। Class के अंदर अगर आपको कोई भी डाउट आता है you can write in the comment section, आप कमेंट सेक्शन के अंदर लिख सकते हो अगर आपको क्लास में कोई भी डाउट आता है तो। एंड क्लास का पीडीएफ नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पे आपको मिल जाएगा। हमारे पोर्टल पे जाइए, वहाँ पे बहुत सारे एमसीक्यूज़ होते हैं आपके लिए, तो क्लास को देखने के बाद एमसीक्यूज़ को अटेम्प्ट करिए अपने प्रैक्टिस के लिए, ताकि आपका रिवीजन भी साथ के साथ अच्छे वे में होता रहे। तो it's all for today, class को यहीं समाप्त करते हैं। Thank you so much, फिर मिलेंगे अगली क्लास में।